Hello everyone, so welcome to Jaidev Classes for JRF in political science. कैसे हैं आप सब? Friend, this is Meenakshi Singh और आज मैं आप लोगों को कराने वाली हूँ Thomas Hill Green को। तो बिल्कुल सही, ये जो आप लोगों को इमेज में नज़र आ रहे हैं, आज में हम लोग इन पर डिस्कस करेंगे कि ये कौन थे, इनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा political science में और इनके कौन-कौन से इम्पोर्टेंट वर्क हैं जो आप लोगों को याद रखने हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप लोगों को इनके लिए, इनके रिगार्डिंग एक स्टोरी सी बताने वाली हूँ। Thomas Hill Green इनका पूरा नाम था। Thomas Hill Green का जन्म 7 अप्रैल 1836 में हुआ था तथा मृत्यु 15 मार्च 1882 में हुई थी। जो Thomas Hill Green है बच्चों, इंग्लैंड के दार्शनिक तथा ब्रिटिश प्रत्यावादी आंदोलन के सदस्य माने जाते हैं। आदर्शवादी माना जाता है, आइडलिस्ट माना जाता है इनको। Thomas Hill Green जो थे वो आदर्शवादी विचारक थे। ग्रीन का राजदर्शन के इतिहास में एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है। इन्होंने आइडलिज्म में, लिबरलिज्म में, इंडिविजुअलिज्म में काफ़ी इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दिया। उन्होंने आधुनिक उदारवाद को एक नया धार्मिक विश्वास प्रदान किया। यानी Thomas Hill Green ने जो मॉडर्न लिबरलिज्म था इसको काफ़ी इम्पॉर्टेंट एक रिलीजियस ट्रस्ट दिया और व्यक्तिवाद को नैतिक तथा सामाजिक बनाया। ये क्या करते हैं, इंडिविजुअलिज्म को मोर-, मोरल बनाते हैं एंड सोशल बनाते हैं। उन्होंने अपने दर्शन में व्यक्ति तथा राज्य दोनों को महत्व दिया। हमारे Thomas Hill Green जो थे ये इंडिविजुअल को तो इम्पोर्टेंस देते ही हैं, साथ ही साथ इन्होंने स्टेट को भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया था। इसके अलावा वे जो वेपर थे, वेपर क्या कहते हैं, वेपर ये कहते हैं कि ग्रीन, ग्रीन ने अंग्रेजों को बेंथमवाद से कहीं अधिक संतुष्टि प्रदान की है। ये किसने कहा था, ये वेपर ने कहा था। तो ये ध्यान रखना, जिसे आप वाइपर बोलते हो ना, वो वेपर वही है वेपर। तो ध्यान रखना, वेपर जो है वो ग्रीन, वेपर कहते हैं कि जो टी एच ग्रीन है, टी एच ग्रीन ने अंग्रेजों को बेंथमवाद से कहीं अधिक संतुष्टि प्रदान की और कांट के दर्शन पर आधारित होने के कारण उसका आदर्शवाद कैसा है, अधिक सौम्य है। मैं दोबारा से लाइन बोल देती हूँ। जो वाइपर थे आपके, वो कहते हैं कि ग्रीन ने अंग्रेजों के को बेंथमवाद से कहीं अधिक सेटिस्फाई किया है और कांट जो है ना, कांट, कांट के दर्शन पर आधारित होने के कारण उनका आदर्शवाद कैसा है, अधिक सौम्य है, आइडियलिज्म बहुत अच्छा है। तो टी एच ग्रीन का जन्म 7 अप्रैल 1836 में यॉर्कशायर जिले के बिरकिन नामक स्थान पर हुआ था। उनके पिता एक प्रसिद्ध पादरी थे, लेकिन वे धार्मिक कर्म कांड से सर्वथा दूर रहकर बाइबल की शिक्षाओं के अनुसार जीवन व्यतीत कर रहे थे।
ग्रीन पर अपने पिता की नैतिकता और प्रचंड धार्मिक उत्साह का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। उन्होंने चौदह वर्ष की आयु तक घर पर ही ज्ञान अर्जित किया था। तो ये ज्ञान का जो इन्होंने नॉलेज ली, जो इन्होंने नॉलेजेबल ये बने, तो इन्होंने घर पे ही सारी सेल्फ स्टडी करके इन्होंने नॉलेज गेन की थी। उसके बाद 1850 से 1855 तक उन्होंने रब्बी का अध्ययन किया। 1850 से 1855 तक ये क्या करते हैं, रब, रग्बी, रग्बी का अध्ययन करते हैं। 1855 में अपने ऑक्सफोर्ड विद्या विश्वविद्यालय में प्रवेश लिया। इनकी जो शिक्षा हुई थी वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में हुई थी और अपने जीवन का शेष सारा समय कहाँ पर बिताया, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में ही हमारे टी एच ग्रीन बिताते हैं। ऑक्सफोर्ड में ग्रीन की भेंट बेंजामिन जावेट से होती है और ये विद्वान व्यक्ति के संपर्क में आने के बाद ग्रीन के जीवन में बौद्धिक क्रांति आ गई और सन 1860 में बेलियल फेलोशिप प्राप्त हुई इन्हें और अठारह सौ सड़सठ यानी 1866 में ऑक्सफोर्ड में ही ट्यूटर नियुक्त हो जाते हैं। ठीक है, एज अ ट्यूटर ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में नियुक्त कर दिए जाते हैं और 1878 तक इसी पद पर कार्य कर, आ, कार्य करते रहे। सॉरी, 1878 में वह ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में ही नैतिक दर्शन के प्राध्यापक नियुक्त हुए। इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में मोरल फिलॉसफी को पढ़ाना स्टार्ट किया। जीवन में बहुत प्रसिद्धि प्राप्त की और अपने अध्यापन कार्य के साथ साथ उन्होंने सार्वजनिक मामलों लाइक जैसे आपका हो गया व्यवहारिक राजनीति, इसमें भी भाग लिया। वे उदारवादी दल में सक्रिय सदस्य रहे, तो लिबरल पार्टी के सदस्य बन जाते हैं। ऑक्सफोर्ड टाउन काउंसिल में जनप्रतिनिधि के रूप में निर्वाचित होते हैं। उन्होंने अपने पद पर रहते हुए शराबबंदी कानून बनाए और लागू करा, करा, करवाने के लिए शराबबंदी आंदोलन में भाग भी लिया। लेकिन ये भाग्य की विडंबना रही कि समाज सेवा का सर्वोच्च प्राथमिकता देने वाले इस महान दार्शनिक की बहुत ही कम एज में यानी सिर्फ 46 की एज में इनकी मृत्यु हो गई, यानी 1882 में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो ये यूके फिलोसोफर हैं, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम के सोशल थ्योरिस्ट हैं। तो ग्रीन जो है बेसिकली अगर हम इनकी बात करें ग्रीन की, तो यूके के फिलोसोफर रहे और सोशल थ्योरिस्ट रहे। ग्रीन जो है highlighted the limitation of early liberal doctrine and particularly laissez faire. तो इन्होंने क्या बताया, लिबरल डॉक्ट्रिन की एंड लेजिस फेयर की लिमिटेशंस को बताया। By drawing upon Kant and Hegel इन्होंने हाईलाइट किया लिमिटेशंस को, doctrine of negative freedom and develop किया इन्होंने pioneering defence of positive freedom को और हेल्प किया लिबरलिज्म को रीच करने में accommodation with welfarism and social justice. तो ये स्टेट को एज अ सोशल जस्टिस और वेलफेयरिज्म के तौर पे बताते हैं, पॉजिटिव फ्रीडम की बात करते हैं। और ग्रीन जो थे वो इम्पॉर्टेंट इन्फ्लुएंस रहे development in Britain of new liberalism. और इनके जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट वर्क अगर आप देखोगे तो lecture on the principle of political obligation है बच्चों। तो और दूसरा क्या है, प्री लॉगमेना ऑफ एथिक्स है। तो प्री लॉगमेना ऑफ एथिक्स तो ये 1883 का है। इसके अंदर इन्होंने नीति शास्त्र से संबंधित है ये, और इसमें ग्रीन द्वारा प्राध्यापक के तौर पर दिए गए नीति के उपदेशों का सार इसमें बताया गया है। दूसरी बुक अगर आप देखोगे liberal legislation and freedom of contract, लिख लेना आप लोग, liberal legislation and freedom of contract. ये रचना 1880 में आयरिश जमींदारों और असामियों के बीच हुए समझौते को नियंत्रित करने के लिए ग्लैडस्टोन द्वारा प्रस्तुत किए गए प्रस्ताव पर दिए गए भाषण का संग्रह है और यह रचना ग्रीक की सर्व, जो ग्रीन की सर्वश्रेष्ठ रचना मानी जाती है। दूसरी जो मैंने आपको lectures on the principle of political obligation बताई, ये 1885, ठीक है, आप लोगों का 1885, 1879 में ये पब्लिश हुई और ये रचना ग्रीन के राजनीतिक सिद्धांत का सार है। इसके अंदर उन्होंने प्रिंसिपल्स बताए हैं पॉलिटिक्स के और इसमें राजाज्ञा पालन के सिद्धांतों पर व्यापक रूप से लिखा गया है। इसमें राजा को क्या-क्या पालन करने चाहिए, इन चीज़ों के बारे में बताया गया है। ये रचना ग्रीन के भाषणों का संकलन है। ये रचना उसमें दार्शनिक विचारधारा पर आधारित राजनीतिक सिद्धांतों का प्रतिपादन करके एक नया स्थाप-, आयाम स्थापित किया है, तो ये ध्यान रखिएगा। एक और बुक है lectures on English revolution. Lectures on English revolution, इस रचना में ग्रीन द्वारा शानदार क्रांति के बारे में बताया गया है, यानी वो ग्लोरियस रेवोल्यूशन के बारे में बताते हैं। बिल्कुल जी हाँ, ग्लोरियस रेवोल्यूशन। तो ये जो लेक्चर्स ऑन इंग्लिश रेवोल्यूशन था, इन्होंने Thomas Hill Green ने उसके अंदर ग्लोरी, ग्लोरियस रेवोल्यूशन के बारे में बताया है, तो ये ध्यान रखिएगा। आई होप आप लोगों को इतना क्लियर हुआ होगा। इसके अलावा अगर हम देखें नॉन कन्फर्मिज्म, तो नॉन कन्फर्मिज्म मैं आपको बता देती हूँ, N O N C O N O F O R M I S M, तो नॉन कन्फर्मिज्म, तो ये बेसिकली पर, परंपरा विरोधियों ने ग्रीक के राजनीतिक चिंतन पर व्यापक प्रभाव डाला है। परंपरा विरोधी चर्च का विरोध करते हैं और नैतिकता पर बहुत जोर देते हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। और इन पर किन किन चीज़ों का, किन लोगों का प्रभाव था आपको वो भी याद रखना है। तो थॉमस, जो Thomas Hill Green थे वो कांट से, फिक्टे से और हीगल से, इन तीनों से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे। ग्रीन ने रूसो की तरह ही व्यक्ति की नैतिकता पर विशेष जोर दिया है, इस चीज़ को भी ध्यान रखना। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ग्रीन ने किसकी तरह वो व्यक्ति की नैतिकता पर जोर देते हैं, तो रूसो की तरह। इसके अलावा मैं आप लोगों को हिंदी में भी बता देती हूँ। हिंदी वाले बच्चे सोच रहे होंगे मैम ने हिंदी में नहीं बताया, तो बेटा यूके के दार्शनिक थे, सामाजिक सिद्धांतकार थे। ग्रीन ने प्रारंभिक उदार सिद्धांतों और विशेष रूप से अहस्तक्षेप की सीमाओं पर प्रकाश डाला। ये बेसिकली जो लेजिस्फेयर यानी कि स्टेट को मिनिमल रोल बताया जाता है और कहा जाता है भैया स्टेट इंटरफेरेंस नहीं करेगा, है ना, उन चीज़ों पर इन्होंने प्रकाश डाला। कांट और हीगल से आकर्षित थे ये, उन्होंने नकारात्मक स्वतंत्रता की सीमाओं पर प्रकाश डाला कि नकारात्मक स्वतंत्रता अच्छी नहीं होती है, है ना, वो वो स्वतंत्रता सकारात्मक स्वतंत्रता के अग्रणी रक्षा विकसित इन्होंने की और उदारवाद को कल्याणवाद और सामाजिक न्याय के साथ पहुंचने में मदद की। वो बेसिकली पॉजिटिव फ्रीडम की बात करते हैं, सकारात्मक स्वतंत्रता की बात करते हैं, जिसके अंदर वो वेलफेयर पर जोर देते हैं, सोशल जस्टिस पर जोर देते हैं और ब्रिटेन में नए उदारवाद के विकास पर ग्रीन का महत्वपूर्ण प्रभाव था। ठीक है, उसके अलावा राजनीतिक दायित्व के सिद्धांतों पर व्याख्यान और नीति शास्त्र के लिए प्रोलोगमना, तो ये मैंने आप लोगों को बुक्स बताई हैं। Thank you so much everyone. इसके अलावा प्लस क्लासेस मेरी जल्दी ही स्टार्ट हो जाएंगी आप लोगों के लिए और स्पेशल क्लासेस आज शाम को चार बजे है। क्विक डिस्कशन चल रहा है political science क्वेश्चन पर फोर पी एम और मैं जो आप लोगों को क्वेश्चंस करवा रही हूँ बाकी तो वो नाइन पी एम होते हैं। ठीक है, टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और टेलीग्राम चैनल का नाम है Jaidev Classes for JRF। यहाँ पर मैं देती हूँ आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स एंड लिंक, ठीक है, जो कि आपकी Free Classes के लिंक होते हैं। And don't forget to subscribe our channel. This is Meenakshi Singh और ये आपका चैनल है। NTA प्लस Subscription और आइकॉनिक Subscription आप ले सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा जब आप यूज़ करोगे मेरा Referral Code और आपको ये पे नहीं करना है। जैसे आप ट्वेल्व मंथ का लेते हो तो ये बारह हज़ार समथिंग का आपको पड़ जाएगा। Thank you so much everyone and bye bye to all. Thank you.